हेलो एवरीवन, आशा करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे और आपकी पढ़ाई भी अच्छे से चल रही होगी। आज के वीडियो में हम क्लास ट्वेल्थ मैथमेटिक्स प्रश्नावली 5.2 को वन शॉट वीडियो में सॉल्व करेंगे और आज के वीडियो में हम अवकलनीयता के बारे में सीखने वाले हैं, डिफरेंशिएबिलिटी के बारे में सीखने वाले हैं। इससे पहले हमने सांतत्य क्या होता है, कंटिन्यूटी क्या होती है, सारा कुछ मैंने पढ़ा रखा है। पूरी बुक, नई वाली भी पुरानी वाली भी, और chapter wise important question already करा रखे हैं, जिसके लिंक्स मिल जाएंगे डिस्क्रिप्शन में। वीडियो को लाइक कर दो क्योंकि आप बाद में भूल जाते हो। तो डिफरेंशिएबिलिटी अगर मैं बात करूं क्या होता है, ठीक है, सपोज करो हमारे पास एक फलन है। फलन कैसा होगा, हमने एक वास्तविक फलन लिया है, ये y बराबर एफ एक्स एक फलन लिया है। आप जब भी क्वेश्चन करोगे आपको फलन दिया गया होगा, आपको मानना नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो मैंने एक फलन यहाँ पर मान लिया है y बराबर एफ एक्स करके, एक हमने क्या मान लिया, वास्तविक फलन मान लिया है, ठीक। और उसके बाद ये जो फलन है इसका जो मैंने प्रांत माना है वो ए से बी लिया क्लोज इंटरवल में। देखो ये जो फलन है, सपोज करो ये जो फलन है ना वो यहाँ से लेकर यहाँ तक जा रहा है, ये एक कर्व है, ये एक वक्र है फलन, ठीक है, जिसको y बराबर एफ एक्स माना है। और ये जा कहाँ से कहाँ तक रही है, ए से बी तक जा रही है, ठीक है। इसका जो रेंज है वो कहाँ से कहाँ तक है, ए से बी तक है, यहाँ से लेकर पूरा इसके पास रीजन है। अब मैंने क्या किया, इसी इंटरवल के अंतर्गत x बराबर c लिया मैंने, x बराबर क्या लिया, c लिया, जो कि ये जो c है ना वो उस a और b के अंतर्गत आता है, ठीक है। ये मैंने एक पॉइंट ले लिया, x बराबर c ले लिया, ठीक है, जो इस a और b के बीच में आता है। तो ये जो फलन है इस c पर अवकलनीय कब होगा, ठीक है, दिखाने का तरीका होता है d बट्टे डी एक्स। अभी इसका मतलब मैं आपको डिटेल में समझाऊंगा। D बट्टा डी एक्स किस पॉइंट पे हम चेक कर रहे हैं, सी पॉइंट पे चेक करेंगे तो एफ ऑफ सी लिखा जाता है। कैसे लिखा जाता है, एफ ऑफ सी, या फिर शॉर्टकट में लिखते हैं एफ डैश सी, या तो ये लिखो या ये लिखो। इस पॉइंट पे चेक कर रहे हैं तो एक्स के जगह पे हमने सी रख दिया। और फॉर्मूला क्या होता है, limit h tends to zero function c plus h minus function c बट्टे एच, ठीक है। ये चीज, ये जो फॉर्मूला कक्षा 11 में आपने पढ़ा होगा, इस चैप्टर के लिए कक्षा 11 का पुरानी NCERT के आधार पर 13वां जो चैप्टर था उसे ढंग से कर लेना। अगर वो आपको आती है तो वहां से आपका बेस बनेगा, अगर बेस सही है तो यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है ना। प्रथम सिद्धांत कहते थे उस चैप्टर में, आपने पढ़ा होगा, प्राथमिक प्रथम सिद्धांत से अवकलज करना सीखा होगा आपने, मैंने ऑलरेडी पढ़ा रखा है, ठीक है। तो अगर ये जो लिमिट है ये क्या होती है, एग्जिस्ट करती है, ठीक है, तभी बात होती है, तभी उसको हम कहते हैं कि अगर इसका लिमिट एग्जिस्ट करता है, फाइनाइट आता है कोई, ठीक है, एग्जिस्ट कैसे करता है वो अभी मैं बताऊंगा, आपको पहले से पता होगा, तब जाके कहते हैं कि इस पॉइंट पर ये जो फलन है वो अवकलनीय है, वो फलन क्या है? अवकलनीय है। देखो अब यहाँ पर एक वर्ड लिखा होता है डी बट्टे, जैसे यहाँ पर लिखा है डी एक्स, ठीक है। ये एक्चुअली किसको बताता है? ये आपको ये बताता है समय के अनुरूप या किसी भी चीज़ के रूप के अनुरूप परिवर्तन को बताता है हमेशा। किस चीज़ को बताता है? परिवर्तन को बताता है, ठीक है। अभी छठा चैप्टर जब हम पढ़ेंगे अवकलज के अनुप्रयोग, तो वहां आप देखोगे कि ये जो भी आप अवकलज आप सीख रहे हो उसका डेली लाइफ में क्या उपयोग है, ठीक है। तो देखो वहां पर जब देखने को मिलेगा, सीखने को मिलेगा कि परिवर्तन हम देख रहे होंगे, समय के अनुरूप क्या क्या परिवर्तन हो रहे होंगे, वो सब पर आधारित प्रश्न हम करेंगे छठे चैप्टर में। तो बेसिकली ये क्या होता है, डी, यहाँ पर ये जो डी है, एक्स है, इसे स्वतंत्र चर कहते हैं, ठीक है, स्वतंत्र चर कहते हैं, ठीक है। अब ये स्वतंत्र चर है, जैसे हम यहाँ पर लिखते हैं डी वाई बट्टे डी एक्स, ऐसे लिखते हैं ना, तो ये जो एक्स है ये स्वतंत्र चर है, ये क्या होता है? स्वतंत्र चर। और वाई का कर रहा है तो वाई क्या है, ये ये निर्भर कर रहा है, तो इसे अंग्रेजी में कहते हैं डिपेंडेंट वेरिएबल। क्या कहा जाता है? Dependent variable. इन सब चीज़ों की हमें ज़रूरत पड़ेगी आगे। डिपेंडेंट वेरिएबल कहते हैं। डिपेंडेंट वेरिएबल कांस्टेंट नहीं होता है, क्योंकि आपने आपको पता होगा कि कांस्टेंट का अवकलज क्या होता है, जीरो होता है। तो कई बार लोग बोलते हैं कि y है, x के सापेक्ष अवकलज कर रहे हैं तो y हमारा कांस्टेंट होगा। नहीं भाई, y आपका डिपेंडेंट वेरिएबल है, ठीक है, y आपका डिपेंडेंट वेरिएबल है, कांस्टेंट नहीं है। कांस्टेंट क्वेश्चन में दिया होगा, वो आप आगे सीखते जाओगे। इसीलिए मैं बार बार बोल रहा हूँ कि हमारे लिए कक्षा 11 का जो चैप्टर है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, वहाँ से आपका बेसिक बनेगा। अगर वो बेसिक आपको आ जाती है तो ये सब चीज़ें आपके लिए आसान हो जाएंगी, ठीक। अब यहाँ पर लिखा हुआ है एग्जिस्टेंस, ठीक है, एग्जिस्टेंस ऑफ लिमिट क्या होता है, ठीक है, एग्जिस्टेंस ऑफ लिमिट, ठीक। एग्जिस्टेंस ऑफ लिमिट क्या होता है, जो भी हम प्रथम सिद्धांत से निकालते हैं, जैसे d बट्टे डी एक्स हम सी पॉइंट पर निकाल रहे हैं, तो फॉर्मूला क्या होता है, limit h tends to zero function c पे निकाल रहे हैं, c plus h minus function c बट्टे में h, ठीक है। ये जो वैल्यू होनी चाहिए वो फाइनाइट होनी चाहिए। कैसी होनी चाहिए? फाइनाइट। कोई भी एक फाइनाइट वैल्यू आएगी तब जाके उस पॉइंट पर लिमिट एग्जिस्ट करता है। अगर इनफाइनाइट आ जाएगा तो एग्जिस्ट नहीं करेगा, ठीक है, उस पॉइंट पे हम अवकलनीयता नहीं बता पाएंगे। अब देखो किसी फंक्शन पर हम उस फंक्शन को अवकलनीय अवकलनीय कब कह पाएंगे वो जान लो अच्छे से। जैसे हमारे पास, मैंने अभी आपको चित्र बना के दिखाया था, ठीक है ना, अभी मैंने आपको चित्र बना के दिखाया था, ये मेरे पास फंक्शन है, y बराबर एफ एक्स करके एक फंक्शन है, ठीक है। और मैंने अभी यहाँ लिया था ए पॉइंट, यहाँ लिया था मैंने बी पॉइंट। हम यहाँ पर c के बारे में बात कर रहे थे, x बराबर c। तो इस इसके लेफ्ट में और राइट में एकदम पास पास, तो ये जो होता है, ठीक है, पास पास c प्लस एच और ये हो गया c माइनस एच, एकदम बहुत ही कम कम अंतर होता है, इतना कम कि ये जो h है वो टेंड्स कर रहा है जीरो की तरफ, एग्जैक्टली जीरो नहीं है लेकिन एकदम जीरो के आसपास है, इतना कम अंतर होता है वो h। तो इस पॉइंट C पर अब फलन को अवकलनीय कब कह पाओगे, जब उस पॉइंट पर उस फंक्शन का एल एच डी और आर एच डी दोनों बराबर होंगे। लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव, ठीक है, एल एच का मतलब क्या होता है, लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव, आर का मतलब होता है राइट हैंड डेरिवेटिव। अगर ये दोनों बराबर होते हैं, यदि लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव बराबर आ जाता है राइट हैंड डेरिवेटिव, और दोनों के दोनों मान लेफ्ट हैंड भी और राइट हैंड भी परिमित मान होने चाहिए, फाइनाइट मान होने चाहिए, तब जाके वो फलन हम क्या होगा, उस पॉइंट पर अवकलनीय होगा। जब एल एच डी निकालोगे वो भी परिमित आए और आर एच डी निकालोगे वो भी परिमित आए, दोनों के मान भी बराबर आए, तब जाके वो फलन उस बिंदु पर अवकलनीय होता है। अभी हम प्रश्न करेंगे तो उसके हिसाब से हम सीखते रहेंगे। अब आर एच डी का सूत्र क्या होता है, अगर x बराबर हम c पर निकाल रहे हैं, ठीक है, हम किस पे निकाल रहे हैं, c पर निकाल रहे हैं, तो सूत्र क्या होगा, limit h tends to zero, ठीक है, आर एच डी के लिए c plus h function c बट्टे में h। एल एच डी के लिए क्या होगा, प्लस की जगह पर यहाँ पर माइनस लग जाएगा और यहाँ पे भी माइनस लग जाएगा, बस ये अंतर है, ठीक है। ये एल एच डी का सूत्र है और ये आर एच डी का सूत्र है। जब आर एच डी और एल एच डी दोनों बराबर होंगे, दोनों का मान परिमित होगा, तब जाके वो फलन उस बिंदु पर जाके क्या होगा, अवकलनीय होगा, ठीक है। जितना क्वेश्चन हम सॉल्व करेंगे उतना ही हमारा कॉन्फिडेंस बढ़ेगा, तो टेंशन लेने वाली कोई बात नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट, कुछ नियम कान, कानून है, कायदे हैं जिनको हमें अच्छे से जानना चाहिए, जिनके बारे में हम जान। पहला क्या होता है, अगर आपके पास दो फंक्शन है और आप अवकलज कर रहे हो, तो अवकलज पहले वाले फंक्शन के साथ भी हो जाएगा, दूसरे वाले फंक्शन के साथ भी हो जाएगा। प्लस में है तो प्लस में आ जाएगा, माइनस में है तो माइनस में लग जाएगा। उसके बाद दो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट वाले नियम है, एक तो अंश बट्टा हर वाला नियम है, ठीक है। अंश बट्टा हर के रूप में अगर फलन है तो अवकलज कैसे होता है, हर वैसे का वैसा गुणा अंश का अवकलज माइनस अंश वैसे का वैसा गुणा हर का अवकलज बट्टे में हर का स्क्वायर।
ठीक, ये फॉर्मूला रट जाना चाहिए। उसके बाद अगर आपके पास दो फंक्शन है, ठीक है, जैसे आपको मैं बता दूं, यहाँ पर है साइन एक्स और एक है कॉस एक्स, ठीक है, तो साइन एक्स पहला फंक्शन हो गया, कॉस एक्स दूसरा फंक्शन हो गया। गुणे में किसी भी को भी पहला दूसरा मान सकते हैं, ठीक है, अवकलज में। तो क्या होता है, पहला वैसे के वैसे गुणा दूसरे का अवकलज प्लस दूसरा वैसे के वैसे गुणा पहले का अवकलज, ये सूत्र होता है। कॉपी में लिखते रहिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। उसके बाद अगला जो सूत्र है लॉग एक्स का, लॉग एक्स का अवकलज क्या होता है, एक बट्टे एक्स। लॉग एक्स का अवकलज क्या होता है दोस्त, एक बट्टे एक्स होता है। उसके बाद लॉग ए की पावर एक्स का जो सूत्र होता है, ए की पावर एक्स वैसे का वैसे आ जाएगा, फिर लॉग ए आ जाता है, ठीक है। और या फिर सिंपल में अगर बताऊं, ए की पावर एक्स वैसे का वैसे, लॉग ए वैसे का वैसे, और जो भी एक्स यहाँ पर होता है पावर में उसका क्या हो जाता है, अवकलज। देखो मैं बार बार बोल रहा हूँ, अवकलज कक्षा 11 वाला पहले देख लेना, ठीक है। उसके बाद ये प्रश्नावली देखना, आपको मस्त सब कुछ समझ में आ जाएगा, कोई दिक्कत ही नहीं रहेगी होगी, ठीक है। ये मैंने ऑलरेडी लिखा दिया है। अब कुछ नियम है, कुछ सूत्र हैं, ठीक है, फॉर्मूला करके लिख सकते हो कॉपी में। फॉर्मूला कक्षा 11 में भी लिखा रखा है। जैसे फंक्शन है x की पावर n, तो उसका अवकलज क्या होता है, n x n minus one, power वाला सामने आ जाता है और एक घात कम हो जाती है। अगर इसका मैं एग्जाम्पल दूं, जैसे d बट्टे डी एक्स है, अवकलज करना है मुझे एक्स स्क्वायर का, तो टू सामने आ जाएगा और एक घात कम हो जाएगी, यानी कि ये क्या हो जाएगा, टू एक्स। साइन एक्स अगर फंक्शन दे रखा है तो डायरेक्ट फॉर्मूला कॉस एक्स हो जाता है। कॉस एक्स का क्या होता है, माइनस के साइन एक्स हो जाता है। टेन एक्स का क्या होता है, सेक स्क्वायर एक्स होता है। ये तो सूत्र है, इसमें कुछ लिखाने वाली चीज़ है ही नहीं जो मैं आपको लिखाऊं अलग से, ये तो रटना पड़ेगा सूत्र, ठीक है। कोई भी कांस्टेंट होगा, कांस्टेंट का अवकलज क्या होता है, जीरो। कांस्टेंट मतलब कोई भी संख्या अगर यहाँ पर होगी, किसी भी संख्या का अगर अवकलज हम करेंगे तो जीरो होता है, ये आप जानते हो। और उसके साथ साथ आप ये भी जानते हो कि अगर हम अवकलज करते हैं डी बट्टे डी एक्स, हमारे पास एक फंक्शन है सपोज करो जी एक्स, और उसके साथ साथ कांस्टेंट भी है। कांस्टेंट और फंक्शन दोनों साथ में होने पे कांस्टेंट बाहर आ जाता है और अवकलज किसका हो जाता है, फंक्शन का। कक्षा 11 में आपने सीखा होगा, ठीक। उसके बाद यहाँ लिखा है कॉसेक एक्स। कॉसेक एक्स का जो अवकलज होता है वो होता है cosec x into cot x, minus में सेक एक्स का होता है sec x into tan x, और कॉट एक्स का होता है माइनस के कॉसेक स्क्वायर एक्स। अब आपने एक चीज़ नोटिस की होगी आपके दिमाग में, मैं देखो चीज़ों को भूलो ना, कंफ्यूज ना रहे, तो जब भी अवकलज करोगे जो सी से स्टार्ट होगा उसके सामने माइनस ज़रूर आएगा। सी कॉस था माइनस लगा, ठीक है। उसके बाद देखो यहाँ पर कॉस कॉसेक था माइनस लगा, उसके बाद यहाँ कॉस कॉट कॉस सी से स्टार्ट हो रहा है माइनस लगा, ठीक है। जब भी सी से स्टार्ट होगा माइनस सामने ज़रूर लग रहा है।
तो ये सारे सूत्र आपने कक्षा ग्यारह में भी याद किए थे, एक बार मैंने दोबारा आपको लिखवा दिया। कोई डाउट, कोई दिक्कत नहीं होगी। ये लगभग लगभग सारा कुछ अभी तक ग्यारह का ही आया है, कुछ नया अभी तक आया नहीं है, ठीक है। अगर आपको फॉर्मूले मालूम है, अगर आपको तरीका पता चल जाता है, तो इससे आसान प्रश्नावली आपको ढूंढने से भी नहीं मिलेगी। सबसे आसान प्रश्नावली है। देखो अगला इसमें एक प्रमेय आता है, यदि फलन किसी बिंदु सी पर अवकलनीय है तो उस बिंदु पर वह सतत भी है। इसका मतलब क्या हुआ, हर एक अवकलनीय, अगर कोई फंक्शन अवकलनीय है किसी बिंदु पर तो वो सतत भी होगा। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में आ जाता है, अगर कोई फंक्शन अवकलनीय है तो वो सतत भी होगा ही होगा। लेकिन अगर कोई फलन सतत है तो क्या वो अवकलनीय होगा? नहीं, हर बार नहीं हो सकता, हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है। लेकिन अगर कोई फलन अवकलनीय है तो वो सतत होगा ही होगा, वो सतत होगा ही होगा। लेकिन अगर कोई फलन सतत है तो वो अवकलनीय हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है, ठीक है। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में आ जाता है। नेक्स्ट कह रहे प्रत्येक अवकलनीय फलन सतत होता है। तो वही मैंने बोला अभी आपको कि हर एक अवकलनीय फलन, अगर कोई फलन अवकलनीय है तो वो सतत भी होगा ही होगा, ठीक है। हर एक अवकलनीय फलन सतत होता ही होता है, ठीक। उसके बाद आ, एक नोट आपको लिखवाना है, नोट कॉपी में लिख लीजिए। प्रत्येक प्रत्येक बहुपदी फलन, प्रत्येक बहुपदी फलन सतत व अवकलनीय अवकलनीय होता है। अगर कोई फलन बहुपदी है तो वो सतत भी होगा और अवकलनीय भी होगा, दोनों चीज होगी। बहुपद बोलते ही आप बोल दोगे कि भैया सतत भी है और ये अवकलनीय भी है, ठीक है, प्रत्येक वास्तविक बिंदु पर। अब ये जो नियम है देखो बच्चों, यहाँ पर लिखा हुआ श्रृंखला नियम, चेन रूल कहते हैं इसको, ठीक है। तो ये चेन रूल मैं तो इसको कंफ्यूजिंग मानता हूँ, बच्चे बहुत कंफ्यूजन हो जाते हैं। एक्चुअली जो अवकलज हम करते हैं वो चेन रूल से ही करेंगे, ठीक है। कैसे किया जाता है इसको मैं सीढ़ी दर सीढ़ी बोलता हूँ। देखो जब आप सीढ़ी चढ़ते हो तो एक पैर, एक सीढ़ी चढ़ते हो फिर दूसरा रखते हो ना, ये तो नहीं करते कि एक के बाद दूसरा रख दिया तो दूसरा रखोगे धड़ाम से नीचे गिरोगे ना, नीचे गिरोगे कि नहीं गिरोगे, थक जाओगे। अगर अगर आराम आराम से चलेंगे, ठीक है, जब एक क्लास में लाइन में बच्चे खड़े हैं, अब तुम सबको लड्डू दे रहे हो, ठीक है, पहले को दोगे, दूसरे को दोगे, तीसरे को दोगे ना, ये नहीं कि पहले को दिया फिर तीसरे को दे दिया, दूसरा को दिया ही नहीं, भगा दिया, दूसरा फिर तो गुस्सा हो जाएगा, मार देगा तुम्हें दो झापड़। तो वही चीज़ है, यहाँ पर जब हम अवकलज करते हैं ना तो स्टेप बाय स्टेप चलते हैं, सीढ़ी दर सीढ़ी चढ़ते हैं, और इसी को चेन रूल कहा जाता है। तो इसको हम क्वेश्चन की मदद से आगे समझने समझेंगे अभी, ठीक है।
जैसे ये क्वेश्चन है, इसको हम चेन रूल से सॉल्व करेंगे, ठीक है। कैसे करेंगे? चेन रूल से। कैसे होगा? आप चेन रूल लगाओगे भी और आपको पता भी नहीं लगेगा कि हमने चेन रूल लगा दिया है। चलिए देखते हैं कैसे करेंगे। देखिए ये फंक्शन हमारे पास है, क्या है, एफ एक्स हमें दे रखा है, ये फंक्शन है और इसका हमें अवकलज ज्ञात करना है। अवकलज ज्ञात करना है, यहाँ बोला नहीं गया है कि x के सापेक्ष अवकलज ज्ञात करो, बोला गया है नहीं बोला गया है। तो हमें दिख रहा है कि यहाँ पर देखो, यहाँ दिख रहा है एफ एक्स, ये x जो है वो यहाँ जो भी ब्रैकेट में लिखा जाता है ना, वो क्या होता है, स्वतंत्र चर होता है, ठीक है। और अवकलज हमेशा स्वतंत्र चर के सापेक्ष ही किया जाता है, अगर नहीं बोला गया है प्रश्न में तो, ठीक है। तो हमें अवकलज किसके सापेक्ष करना होगा, x के सापेक्ष करना होगा। अब मैं ये जो आपको चेन रूल बताने वाला हूँ, सिखाने वाला हूँ, वो देखो कैसे होता है। सबसे पहले हमें दिया है, ठीक है, एकदम प्रॉपर वे में लिखते हैं, दिया है, क्या दिया है कि एफ एक्स बराबर हमें दे रखा है साइन एक्स स्क्वायर, यही दे रखा है, ये फंक्शन है। अब यहाँ लिखेंगे x के सापेक्ष, x के सापेक्ष अवकलज करने पर, डिटेल में कराऊंगा, टेंशन मत लो। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, यहाँ लिखेंगे d बट्टे डी एक्स एफ एक्स, और यहाँ पे भी मैं लिख दूंगा d बट्टे d x sine x square. दोनों तरफ अवकलज का सिंबल लगाया, अभी अवकलज किया नहीं है, ठीक है। तो देखो चेन रूल क्या होता है, पहले अवकलज किसका होगा, साइन का होगा, उसके बाद अवकलज किसका होगा, उसके एंगल का होगा। यहाँ दो टर्म है, तीन होता तो पहले इसका होता, फिर इसका होता, फिर जाके अगले वाले का होता। तो इसे कहते हैं चेन रूल, ठीक है। इसे क्या कहा जाता है, चेन रूल। अब देखो कैसे होगा, सबसे पहले पहले क्या है, ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन, उसका अवकलज होगा, सूत्र याद होना चाहिए आपको, पता है डी बट्टे डी एक्स, साइन एक्स का जो अवकलज होता है वो होता है कॉस एक्स। क्या होता है, कॉस एक्स होता है। तो साइन का क्या हो जाएगा, पहले किसका होगा, साइन का होगा, कॉस हो जाएगा, और एंगल में जो लिखा है वो वैसा का वैसा आ जाएगा, ठीक, यहाँ तक। उसके बाद आगे का करना है, साइन का हो गया, अब किसका होगा, इसका होगा, डी बट्टे डी एक्स एक्स स्क्वायर। ये किस सूत्र में आ गया, ये आ गया डी बट्टे डी एक्स, एक्स की पावर एन वाला सूत्र क्या होता है, n x n minus one होता है। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, जो हो चुका है उसको तो वैसे का वैसे लिख देंगे, ये ऑलरेडी हल हो चुका है, वैसे लिख दिया। अब इसमें ये वाला सूत्र लगा देंगे, एन के जगह पे दो है, टू एक्स एन दो है ना, दो में से एक घट जाएगा।
टू माइनस वन, ठीक है। तो ये हो गया कॉश एक्स स्क्वायर, एक्स की पावर वन, लिखो ना लिखो एक ही बात है। तो ये हो जाएगा two x cos x square. ये हमें हमारा अवकलज मिल गया। तो इसे कहा जाता है चेन रूल, ठीक है। तो चेन रूल कुछ नहीं है, मैं तो किसी को कुछ नियम मानता ही नहीं हूँ। तो जो प्रोसेस होता है, कोई भी फंक्शन दिया होगा, अभी दो फंक्शन वाले आएंगे, तीन वाले आएंगे, तो एक एक करके चलना है, सीढ़ी दर सीढ़ी चलना है। यही चेन नियम है, यही चेन रूल है। यहाँ तक आ गया बेसिक चीजें। देखो क्या है, सूत्र सबसे ज्यादा जरूरी है और उसके बाद तरीका, फिर इससे आसान प्रश्नावली तुम्हें ढूंढने से भी नहीं मिलेगी, ठीक है। चलिए अब बिना किसी देरी के class twelfth mathematics NCERT exercise 5.2 प्रश्नावली 5.2 को सॉल्व करेंगे वन शॉट वीडियो में, ठीक है। पहले क्वेश्चन में आ जाते, कह रहे प्रश्न संख्या एक से लेकर आठ में, ठीक है, मैं के आ, क्या किसके सापेक्ष, क्वेश्चन में लिखा होगा ना किसके सापेक्ष, एक्स के सापेक्ष में, यहाँ एक्स छूट गया, एक्स के सापेक्ष निम्नलिखित फलनों का अवकलज ज्ञात कीजिए। आपके पास किताब है ना NCERT, खोल के देख लो, यहाँ एक्स लिखा हुआ है, एक्स के सापेक्ष। तो सॉल्व करते हैं। देखो ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन, पहले इसका अवकलज होगा फिर इसका अवकलज होगा, डिटेल में कराऊंगा, टेंशन मत लो। माना इस फलन को मैंने नाम दे दिया y, sine x square plus पाँच, एक्स के सापेक्ष अवकलज करना है तो यहाँ लिखेंगे एक्स के सापेक्ष, एक्स के सापेक्ष अवकलज करने पर, ठीक है, एक्स के सापेक्ष अवकलज करने पर क्या हो जाएगा देखो दोस्त, तो इधर क्या हो जाएगा, y का अवकलज कर दिया x के सापेक्ष, डिटेल में करवा रहा हूँ पूरा, कोई शॉर्टकट नहीं है, ठीक है। अभी हमने क्या किया, d बट्टे डी एक्स इधर भी लिया, d बट्टे डी एक्स इधर भी लिया। अब अवकलज करेंगे, देखो पहले किसका अवकलज होगा, साइन का। साइन का अवकलज अभी मैंने लिखा था, क्या होता है, कॉस, कॉस एक्स, और एक्स की जगह पर यह है, साइन का हो गया। अब किसका होगा, इस एंगल का होगा, d बट्टे d x x square plus पाँच, ठीक। सूत्र क्या लगाया था अभी हमने, सूत्र अभी हमने लगाया था कौन सा, ये वाला, d बट्टे डी एक्स साइन एक्स का अवकलज क्या होता है, कॉस एक्स। सारा खेल सूत्र का है, साइन का जगह कॉस हो गया, जो एंगल में था वो आ गया, पहले साइन का हुआ, अब अवकलज किसका होगा, इस एंगल का होगा। अब ये चीज ऑलरेडी हो चुकी है, जो हो चुकी है उसको वैसे का वैसे रख देंगे।
अब अवकलज इसके साथ भी आ जाएगा और इसके साथ भी आ जाएगा ब्रैकेट के अंदर, डी बट्टे d x x square d बट्टे डी एक्स फाइव। ठीक, तो यहाँ पे सूत्र लग रहा है x की पावर n वाला और यहाँ लग रहा है कांस्टेंट वाला। अब जानते हैं d बट्टे डी एक्स एक्स की पावर n क्या होता है, n x n minus one, और d बट्टे डी एक्स कांस्टेंट का अवकलज क्या होता है, जीरो होता है। हम यहाँ लगा देंगे सूत्र में, तो यहाँ से क्या हो जाएगा, ये तो ऑलरेडी हो चुका है, इसको वैसे का वैसा रख देंगे, कॉश एक्स स्क्वायर प्लस पाँच, और ये वाला सूत्र लगेगा, टू सामने आ जाएगा और एक घात कम हो जाएगी, पाँच कांस्टेंट है, कांस्टेंट का अवकलज क्या होता है, जीरो, तो यहाँ से बचेगा टू एक्स, टू एक्स में जीरो जोड़ेंगे तो टू एक्स, और इसको लिख दो यहाँ पर कॉश एक्स स्क्वायर प्लस पाँच। ये हमें हमारा अवकलज आराम से मिल जाएगा। कहीं पे भी डाउट हो या दिक्कत हो एक बार दोबारा ज़रूर देखना है। अब आते हैं अगले प्रश्न में। ठीक, इसको करना है तो यहाँ लिखेंगे माना y बराबर कॉश और यह है साइन एक्स। देखो जब तक क्वेश्चन तुम खुद नहीं बनाओगे ना दोस्त, क्वेश्चन समझ में नहीं आएंगे। कॉन्फिडेंस जो आएगा वो आपको जब रिवाइज करोगे खुद, जब क्वेश्चन एक आध खुद से बनाओगे तब कॉन्फिडेंस आएगा, सिर्फ देखने से कॉन्फिडेंस नहीं आएगा। अभी देखोगे उसके बाद और एक बार देखते नोट्स बनाओगे, रिवाइज करोगे, एक आध क्वेश्चन बनाओगे, तब जाके आप सीखोगे। ठीक, तो यहाँ लिखेंगे x के सापेक्ष अवकलज करने पर, ठीक है, y है तो यहाँ हो जाएगा d बट्टे डी एक्स, y का कर रहे हैं, इधर भी आ जाएगा d बट्टे डी एक्स। ठीक, पहले अवकलज किसका होगा, पहले कॉस का होगा और उसके बाद साइन का होगा, है ना। तो लगाते हैं कॉस एक्स का अवकलज क्या होता है दोस्त, सूत्र लिख देता हूँ, d बट्टे डी एक्स कॉस एक्स का अवकलज होता है माइनस के साइन एक्स, है ना, माइनस के साइन एक्स, तो माइनस लग गया, ये हो जाएगा साइन, और एंगल की जगह पे क्या है, साइन एक्स। अभी कॉस का हुआ, अब किसका होगा, साइन का, डी बट्टे डी एक्स x. देखने में आपको बहुत टफ लग रहा था, लेकिन है बड़ा आसान क्वेश्चन। ये चीज़ ऑलरेडी हो चुकी है, उसको वैसे का वैसे लिख दिया। और आप जानते हैं साइन एक्स का अवकलज क्या होता है, कॉस एक्स। ये आ गया आंसर, इतना आसान था, ठीक है। देखो जब जब एंगल में सिर्फ एक्स होगा ना, आप कहोगे सर इस एक्स का अवकलज नहीं करोगे, करूंगा भाई, एक्स का भी अवकलज होता है। आप बोलोगे सर एक्स का नहीं होता, बिल्कुल होता है, क्योंकि एक्स का अवकलज एक होता है इसलिए नहीं लिखा जाता है, ठीक है। अगर यहाँ एक्स की पावर टू थ्री फोर ऐसा कुछ होता तो मैं अवकलज दोबारा करता गुणे में। जब जब सिर्फ एक्स होता है एंगल में तब अवकलज और आगे नहीं किया जाता है, क्योंकि एक्स का अवकलज वन होता है और वन को गुणे में लिखो ना लिखो फर्क नहीं पड़ता, ठीक है, इस वजह से। नेक्स्ट क्वेश्चन है शानदार। तो मान लेते हैं y बराबर है हमारे पास sine a x plus b, ठीक है। तो यहाँ लिखेंगे x के सापेक्ष, x के सापेक्ष अवकलज करने पर, ठीक है। तो यहाँ क्या हो जाएगा, d बट्टे डी एक्स, किसका अवकलज कर रहे हैं बाई तरफ, y का, और ये हो जाएगा d बट्टे d x sine a x plus b. सूत्र का खेल है, अभी मैंने आपको बताया था साइन एक्स का अवकलज क्या होता है दोस्त, साइन एक्स का अवकलज होता है कॉस एक्स। पहले अवकलज किसका होगा, साइन का होगा और उसके बाद इसका होगा, ठीक। तो देखो साइन का अवकलज क्या होता है, कॉस, एंगल में जो है वो आ जाएगा, कॉस का हो गया, अब इसका होगा d बट्टे d x a x plus b. ये ऑलरेडी हो चुका है, इसको वैसे का वैसे रख देंगे। अब देखो अवकलज इसके साथ भी आएगा और इसके साथ भी, d बट्टे d x a x d बट्टे डी एक्स बी। अब देखो हम अवकलज किसके सापेक्ष कर रहे हैं, एक्स के सापेक्ष कर रहे हैं, तो एक्स को छोड़कर बाकी सब क्या है, कांस्टेंट, ठीक है। तो यहाँ देखो एक्स है और ए है, फंक्शन और कांस्टेंट साथ में रहने पर कांस्टेंट बाहर आ जाता है, अवकलज किसका होता है, फंक्शन का होता है, ठीक। तो यहाँ से आ जाएगा, देखो ये चीज़ तो ऑलरेडी हो चुकी है, देखो यहाँ से ए बाहर आ जाएगा, d बट्टे डी एक्स एक्स का अवकलज, और बी क्या है हमारा, कांस्टेंट है, क्योंकि एक्स के सापेक्ष कर रहे हो, एक्स के सापेक्ष कर रहे हो तो एक्स को छोड़कर बाकी सभी क्या है, कांस्टेंट, और कांस्टेंट का अवकलज क्या होता है, जीरो, ठीक। आगे देखिए यहाँ पर है cos a x plus b और गुणे में ए है ये, x का अवकलज क्या होता है? एक, और यहाँ जीरो था, एक कम ए। आ गया आंसर, ठीक है, आ गया। कोई डाउट हो या दिक्कत हो एक बार दोबारा देखें। नेक्स्ट क्वेश्चन है very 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 important, ठीक है। मान लेते हैं y बराबर हमारे पास है sec tan under root x। देख रहे हो यहाँ कितने फंक्शन है, यहाँ है एक दो तीन, तो नंबर वाइज चलेंगे, टेंशन कोई नहीं है। मैंने बोला सीढ़ी दर सीढ़ी चलना है आपको। तो देखिए अब क्लच करते हैं, तो सबसे पहले यहाँ लिखेंगे x के सापेक्ष अवकलज करने पर। जैसे मैं लिख रहा हूँ ना, एग्जाम में जब आएगा बिल्कुल इसी तरीके से ही सॉल्व करना है, नहीं तो नंबर नहीं मिलेंगे, ठीक है। तो यहाँ हो जाएगा d बट्टे डी एक्स, वाई का अवकलज d बट्टे डी एक्स, ठीक। तो सबसे पहले किसका अवकलज होगा? सेक का। आपको पता है d बट्टे डी एक्स, सेक एक्स का जो अवकलज होता है वो होता है sec x into tan x, ये सूत्र होता है। तो सेक का, और सेक ये है तो एंगल एक्स की जगह पर ये होगा पूरा, ये एक्स की जगह पर आएगा इस स्टेप में। तो सेक एक्स, एक्स की जगह पूरा यह है tan under root x, sec x गुणा टेन एक्स, एक्स की जगह पर क्या है, एक्स की जगह पर है टेन अंडर रूट एक्स, ये टेन है, ठीक है। इसका हो चुका है, अब किसका अवकलज होगा, इसका, इसका हो गया, अब इसका अवकलज होगा d बट्टे d x tan under root x, कोई दिक्कत नहीं है। देखो ये चीज हो चुकी है, अगले स्टेप में इसको वैसे का वैसे ही रखना है, ठीक। अब किसका अवकलज होगा, टेन का होगा, तो आप जानते हैं कहाँ लिखूं मैं, यहाँ लिख देता हूँ। चूंकि टेन एक्स का जो अवकलज होता है डी बट्टे डी एक्स, टेन एक्स का जो अवकलज होता है वो कितना होता है दोस्त, वो होता है सेक स्क्वायर एक्स। तो यहाँ लग जाएगा सेक स्क्वायर एक्स की जगह पर यह है अंडर रूट एक्स, ठीक है। सेक स्क्वायर भी हो गया। देखो पहले इसका किया था, सॉरी पहले इसका किया था, अब इसका हुआ है, अब अगले स्टेप में क्या होगा, इसका होगा गुणा डी बट्टे d x under root x. Under root का मतलब क्या होता है, घात में आधा, अंडर रूट का मतलब क्या होता है, घात में आधा। अब देखिए आगे क्या हो जाएगा, यहाँ से लेकर यहाँ तक तो ऑलरेडी सॉल्व हो चुका है, उसको वैसे का वैसे लिख देंगे, गुणे में है, ठीक है ये। और यहाँ सूत्र लग जाएगा x की पावर n वाला, क्या होता है, n सामने आ जाएगा और n x n minus one, ठीक। तो ढंग से लिख देंगे sec tan under root x tan tan under root x, देखो और गुणे में क्या है, sec square under root x बट्टे में क्या है दो, और यहाँ से क्या बचेगा देखो दोस्त, माइनस के आधा बचेगा, इसकी पावर क्या बचेगा, माइनस के आधा, माइनस के आधा के नीचे क्या हो जाएगा, प्लस का आधा आ जाएगा बट्टे में, और आधा का मतलब क्या होता है, अंडर रूट। ये मैंने लिख दिया। कहीं पे भी डाउट हो एक बार दोबारा जरूर देखें। अगला क्वेश्चन है, अभी मैंने आपको बताया था ये किस रूप में आ रहा है, अंश बट्टे हर के रूप में आ रहा है, तो सूत्र लगेगा आपका, ठीक है। मैंने आपको लिखाया था डी बट्टे डी एक्स, अंश बट्टे हर का सूत्र क्या होता है, हर वैसा का वैसा गुणा हर वैसा का वैसा अंश का अवकलज माइनस अंश वैसा का वैसा हर का अवकलज बट्टे में हर का वर्ग, यही सूत्र होता है। तो इस फंक्शन को अगर मैं y मान लूं तो अवकलज करेंगे d बट्टे डी एक्स, इधर y है तो हर वैसे का वैसा cos c x plus d, हर वैसे का वैसा गुणा अंश का अवकलज माइनस, ठीक है, अंश वैसे का वैसा सूत्र में रख रहा हूं बस, गुणा हर का अवकलज बट्टे में हर का स्क्वायर। हर क्या है हमारे पास, cos c x plus d का होल स्क्वायर। अभी हमने क्या किया, जस्ट सूत्र में रखा है। अभी हमने क्या किया दोस्त, जस्ट सूत्र में रखा है।
ओके, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखो क्या हो जाएगा, ये तो वैसे का वैसा है, cos c x plus d। Sine का अवकलज क्या होता है, cos cos a x plus b। अब थोड़ा मैं थोड़ा शॉर्ट भी सिखाता हूँ, ये शॉर्ट नहीं है, जिस तरीके से मैं करा रहा हूँ ना एग्जाम में आप कर सकते हो। ऐसे क्वेश्चन को अभी थोड़ी देर पहले ही सॉल्व किया था, यही सेम क्वेश्चन अभी हमने सॉल्व किया था, तो आप इसको अलग से डिटेल में भी बना सकते हो। देखो डिटेल वाला तो अभी सीखा है, अभी जो बता रहा हूँ ऐसा एग्जाम में करते हैं, ठीक। तो साइन का अवकलज क्या होता है, कॉस, ये एक्स है और ये कैसा समीकरण है, ये रैखिक है। रैखिक समीकरण एक्स की घात देगा, हमेशा रैखिक समीकरण एक्स की तरह व्यवहार करता है। अभी मैं नोट करके लिख रहा हूँ, रैखिक समीकरण हमेशा एक्स की तरह व्यवहार करता है और एक्स का हम अवकलज करते हैं नहीं करते, ठीक है, तो नहीं करेंगे। लेकिन एक्स का जो भी गुणज होता है, एक्स का गुणज क्या है यहाँ पर ए है, अवकलज में गुणे में लगता है और आगे जब आप समाकलन करोगे वो बट्टे में जाता है। तो x का गुणज क्या है ए, तो यहाँ गुणे में ए लिख देंगे, ठीक, माइनस, फिर ये वाला वैसे का वैसा है sine a x plus b, cos, cos का अवकलज क्या होता है माइनस के साइन एक्स, माइनस सामने आ जाएगा और ये माइनस है तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस, कॉस एक्स का अवकलज क्या होता है साइन, तो यहाँ साइन, ये भी क्या है, ये भी एक रैखिक समीकरण है, एक्स की तरह व्यवहार करेगा, साइन ए एक्स प्लस बी वैसे का वैसा, कुछ तो गड़बड़ कर दिया मैंने, अच्छा यहाँ पर सी एक्स प्लस डी आएगा, सी एक्स प्लस डी आएगा, सी एक्स प्लस डी, ठीक, अब सही है। ये वाला वैसा का वैसा, कॉस का प्लस माइनस का साइन माइनस माइनस प्लस हो गया, और एंगल हमारे पास क्या सी एक्स प्लस डी। रैखिक समीकरण है, रैखिक समीकरण एक्स की तरह व्यवहार करता है और एक्स का जो भी गुणज होता है वो गुणे में लग जाता है, एक्स का गुण सी है वो गुणे में लग जाएगा। और बट्टे में क्या है, बट्टे में बस स्क्वायर कर दो, cos square c x plus d. आप जानते हैं सिर्फ स्क्वायर करने पे ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन का ही स्क्वायर होता है, एंगल का स्क्वायर नहीं होता है। तो ये हमें हमारा अवकलज बड़े आसानी के साथ मिल गया, ठीक है, बड़े आसानी के साथ मिल गया। लेकिन अगर आपको थोड़ा भी डाउट लग रहा है कि सर समझ में नहीं आ रहा है, आपने ये कैसे कर दिया, कुछ कुछ ऐसे बच्चे होते हैं, मैक्सिमम बच्चे मेरा टेक्निक समझ गए हैं। अगर आपको अवकलज आता है। अगर आपने कक्षा ग्यारह में सीखा है ना, कक्षा ग्यारह का ही क्वेश्चन है भाई, कक्षा बारह का क्वेश्चन है ही नहीं है, कक्षा ग्यारह का ही क्वेश्चन है। कक्षा ग्यारह में भी आपने ऐसा क्वेश्चन किया हुआ है, कुछ नया नहीं पढ़ा रहा हूँ ये मैं। तो अगर आपको नहीं आए तो इसको तो मैंने डिटेल में अभी कराया है ना भाई। देखो साइन एक्स प्लस बी है ना, यहाँ पर कराया नहीं था, ऐसे कर लेना। देखो ऐसे कर लोगे तो ये ये जो भी गुणा जब सामने आ गए, देखो ऐसे लंबा करके अलग से कर लो, ठीक है, जो आपको सही लगे, इसका अलग कर लो, इसका अलग कर लो, फिर यहाँ पर मान रख दो, ये भी कर सकते हो जो आपको सही लगे। लेकिन ये जो मैंने करा है ये कोई शॉर्टकट नहीं है। अगर आप ऐसा एग्जाम में करोगे तो पूरे नंबर मिलेंगे। ये मत सोचो कि सर ने शॉर्टकट कर दिया, this is not shortcut, this is proper matter method, ठीक है। सो डरने वाली कोई बात नहीं है, मैं कोई शॉर्टकट नहीं करा रहा हूँ। इसको भी मैंने डिटेल में समझाया है, इसको आप खुद कर सकते हो डिटेल में, जैसे वो वाला किया है। सिंपल भी मैंने बता दिया कैसे किया जाता है। सिंपल ज़रूरी है भाई, ठीक है, सिंपल ज़रूरी है। और डिटेल में, ज़्यादा डिटेल में भी नहीं करना है, क्योंकि बोर्ड एग्जाम में जब बैठोगे ना बहुत सारे क्वेश्चन मिलेंगे और तीन घंटे में सारे क्वेश्चन बनाने हैं, ये भी एक अलग टास्क है, ठीक है। तो ये सब तरीका भी पता होना चाहिए। ये जो क्वेश्चन है बहुत ही शानदार जानदार क्वेश्चन है। यहाँ पर दो फलन है, एक फलन ये है, ये फलन एक है। तो मैंने अभी आपको बताया था फर्स्ट और ये हो गया सेकंड, दो फलन की गुणा है, तो कौन सा नियम लगता है, फर्स्ट इंटू सेकंड वाला नियम लगता है। तो इसको मान लेते हैं y, माना कि ये y के बराबर है, y बराबर है cos x cube गुणा साइन, इसको स्क्वायर है ना, इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ साइन x की पावर फाइव टोटल का होल स्क्वायर। यही है ना क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर कितना है, सिक्स, हाँ सही है, यही क्वेश्चन है, ठीक। अब आप देखो तो यहाँ लिखेंगे x के सापेक्ष अवकलज करने पर, ठीक। तो ये हो जाएगा डी वाई बट्टे d x. First into second वाला नियम आपको पता होगा क्या होता है, पहला वैसे का वैसे, पहला वैसे का वैसे गुणा दूसरे का अवकलज। शानदार क्वेश्चन है ये, दूसरे का अवकलज प्लस दूसरा वैसे का वैसे, यहीं से लिख दो, दूसरा वैसे का वैसे गुणा पहले का अवकलज, पहले का अवकलज। ये बस अभी हमने सूत्र में रखा है, ये अभी हमने क्या किया, सूत्र में रखा है, अभी तक कुछ किया ही नहीं है हमने। नियम तो पता होगा ना, अभी मैंने आपको नियम लिखवाया था, यहाँ देखो।
पहला दो फंक्शन की गुणा होगी तो पहला गुणा दूसरे का अवकलज प्लस दूसरा गुणा पहले का अवकलज। ये मैंने नियम लिखा है था आपको, वही नियम मैंने यहाँ लगा दिया है। ठीक, तो अब हल करेंगे, सूत्र तो हमें पता है सारे, ये वैसे का वैसे रहेगा। Cos x cube, sine x का अवकलज क्या होता है? कॉस, ठीक है, साइन एक्स का अवकलज क्या होता है? कॉस एक्स की जगह पर क्या रहेगा? एक्स की पावर फाइव। इसका अवकलज हो गया है, अब किसका होगा? इसका अवकलज होगा डी बट्टे डी एक्स इसकी पावर फाइव। ओ, हमने यहाँ पर एक गड़बड़ी की है, मिस्टेक की है। आपने नोटिस किया कौन सी मिस्टेक की हमने? देखो यहाँ पावर है, पावर हमने नहीं लिख नहीं लिया, हमारा ध्यान ही नहीं गया पावर पर। सॉरी बच्चों, ये हम गड़बड़ कर रहे थे यहाँ पर, ये गलत हो रहा था। देखो जब भी टोटल पावर, जैसे मैंने साइन स्क्वायर एक्स पावर था ना, इसको मैंने ढंग से लिखा है, साइन एक्स फाइव टोटल की पावर टू। तो जब भी ऐसे फंक्शन होगा तो प्रॉपर वे में लिखना है, क्योंकि अवकलज में सबसे पहले पावर सॉल्व होती है। अवकलज में सबसे पहले पावर सॉल्व होती है, दिमाग में डाल लो। तो पहले पावर सॉल्व होगा, और जब कभी भी पावर रहता है ना दोस्त, जब कभी पावर रहता है, ये पूरा फंक्शन एक्स की तरह व्यवहार करता है और ये वाला सूत्र लगता है डी बट्टे डी एक्स, एक्स की पावर एन वाला क्या होता है? N x n minus one, यही सूत्र होता है ना दोस्त। तो यहाँ क्या होगा? टू सामने आ जाएगा, टू सामने आ जाएगा और एक घात कम हो जाएगी अंदर से, ठीक है, एक घात कम हो जाएगी। अब क्या है दोस्त, पावर सॉल्व हो गई है, अब जो भी अंदर का मटेरियल है उसका अवकलज होगा, डी बट्टे डी एक्स अंदर के मटेरियल का अवकलज, साइन एक्स की पावर फाइव सूत्र में रख दिया, n x n minus one, पहले पावर सॉल्व हुई और फिर अंदर के मटेरियल का अवकलज, प्लस यहाँ आ जाओ, ये वाला वैसे के वैसे ही रखना है, तो ये हो जाएगा साइन स्क्वायर एक्स की पावर फाइव, और कॉस एक्स का अवकलज क्या होता है? माइनस के साइन एक्स, माइनस के साइन एक्स की जगह पर क्या है? एक्स क्यूब। कॉस का अवकलज हो चुका है, अब हमें किसका अवकलज करना है? एक्स क्यूब का, डी बट्टे डी एक्स एक्स क्यूब। ठीक, अब देखिए आगे बढ़ेंगे, cos x cube two sine की पावर फाइव, देखो दो में से एक कम करेंगे घात एक रहेगा, घात एक का मतलब कुछ होता ही नहीं है। अब इसका अवकलज करना है, साइन का अवकलज क्या होता है? कॉस एक्स की जगह पर क्या है? एक्स की पावर फाइव। पहले साइन का अवकलज हुआ, अब किसका अवकलज होगा? एक्स की पावर फाइव का, डी बट्टे डी एक्स एक्स की पावर फाइव।
ठीक है, प्लस गुणा minus minus sine square x की पावर फाइव, ये तो ऑलरेडी हल हल हो चुका है, शाइन एक्स क्यूब, और ये सूत्र लग जाएगा एक्स की पावर एन वाला, क्या होता है, एन सामने आ जाएगा और एक घात कम हो जाती है। ठीक, अब आगे हल कर लेते हैं। ये हो गया कॉश एक्स क्यूब, देखो यहाँ से है गुणे में दो शाइन एक्स की पावर फाइव कॉश एक्स की पावर फाइव, और यहाँ से क्या हो जाएगा, ये वाला सूत्र लग जाएगा n x n minus one, पाँच सामने आ जाएगा और एक घात कम हो जाएगी। यहाँ देखो तीन इधर आ जाएगा, साइन स्क्वायर एक्स की पावर फाइव साइन एक्स क्यूब गुणे में यहाँ से बचेगा दो एक्स स्क्वायर। अब देखो यहाँ से तीन दो है, यहाँ से पाँच है, पाँच दूनी दस, cos x cube sine x की पावर फाइव कॉश एक्स की पावर फाइव गुणे में एक्स की पावर फोर, यहाँ से आ जाएगा तीन साइन स्क्वायर एक्स की पावर फाइव साइन एक्स क्यूब गुणे में एक्स स्क्वायर। इस एक्स क्यूब की गुणा इससे मत कर देना, ये एंगल का है और ये अलग से गुणे में है, ठीक है। और ये हमें हमारा उत्तर बड़े आसानी के साथ मिल जाएगा। मैं आपसे पर्सनली एक बार रिक्वेस्ट करूंगा बड़े भाई होने के नाते कि इन प्रश्नों को ना एक एक स्टेप में चलो, ये नहीं कि नहीं आ रहा छोड़ देता हूँ आगे बढ़ता हूँ, नहीं, ये ऐसी गलती मत करना। किसी भी स्टेप में थोड़ा सा भी डाउट हो ना, उस स्टेप को बैक करके दोबारा देखो कि मैं क्या बोल रहा हूँ, ध्यान से सुनो। और सूत्र सूत्र तो याद होने चाहिए, सूत्र बार बार लिखवाने का कोई मतलब नहीं बनता, क्योंकि कक्षा ग्यारह के सूत्र हैं दोस्त, कुछ नया सूत्र मैंने लिखा ही नहीं अभी तक, ठीक है, सारा ग्यारह का ही है, ठीक है। तो ये जब आप क्वेश्चन एक बार देखोगे, सॉल्व करोगे, खुद से बनाओगे, रिवाइज करोगे, तो टाइम के साथ आप और सीखते जाओगे, ठीक है। अगर एक बार में ना आए तो प्लीज़ दोबारा ज़रूर देखना। ये हो गया, शानदार क्वेश्चन है, ठीक है। ये y मान लेते हैं, माना y है, दो है गुणे में और कॉट है, एक्स स्क्वायर है, अंडर रूट का मतलब क्या होता है, घात में आधा, ठीक है। जब भी पावर से रिलेटेड कुछ भी आए तो पावर के फॉर्म में बना लो। अब यहाँ क्या लिखेंगे, x के सापेक्ष, x के सापेक्ष अवकलज, अवकलज करने पर, ठीक। तो ध्यान से देखिएगा, y का अवकलज हम क्या लिखते हैं, dy बट्टे dx।
डी बट्टे डी एक्स। देखो ये कांस्टेंट है और ये फंक्शन है, तो कांस्टेंट क्या होता है, बाहर आ जाता है, कांस्टेंट बाहर आता है, फंक्शन का अवकलज होता है कॉट एक्स स्क्वायर, ये फंक्शन है। कांस्टेंट को हमने क्या लिखा दोस्त, यहाँ पर कांस्टेंट को हमने बाहर ले लिया और ये फंक्शन को हमने अवकलज कर दिया। ठीक, अब आप जानते हो डी बट्टे डी एक्स कॉट एक्स का अवकलज क्या होता है, माइनस के कॉसेक स्क्वायर एक्स होता है, यही सूत्र होता है। सो ध्यान से देखिए, टू तो बाहर है, लेकिन सबसे पहले क्या सॉल्व होगा, power n x n minus one, पहले पावर एन सामने आ गया, क्या होगा, एक पावर कम होगा, पावर सॉल्व हुआ। अब अंदर का जो भी मटेरियल है उसका अवकलज डी बट्टे डी एक्स, अंदर के मटेरियल का अवकलज सूत्र में लगा दिया। स्टेप बाय स्टेप चल रहे हैं हम। ओके, यहां से देखोगे दो से दो कटा, यहां से क्या बचा, यहां से क्या बचा, कॉट कॉट एक्स स्क्वायर, और टोटल की घात में कितनी है, एक बट्टा दो में से एक कम करेंगे, माइनस के आधा बचेगा, और यहाँ सूत्र लग जाओगे, लगा दोगे ये वाला, यहाँ से क्या होता है, माइनस के कॉसेक स्क्वायर एक्स, एक्स के जगह पे क्या है, एक्स स्क्वायर, कॉट का अवकलज हो गया, अब किसका अवकलज होगा, एक्स स्क्वायर का, डी बट्टे डी एक्स एक्स स्क्वायर। अब देखो ये माइनस है, माइनस कॉसेक एक्स स्क्वायर, और एक्स स्क्वायर का अवकलज क्या होता है, एक्स की पावर एन वाला सूत्र लगाओगे, डी बट्टे डी एक्स, एक्स की पावर एन क्या होता है, n x n minus one, two सामने आ जाएगा और एक घात कम हो जाएगी, और ये जो माइनस में नीचे आके क्या हो जाएगा, प्लस में, कॉट एक्स स्क्वायर प्लस के हाफ, और हाफ का मतलब क्या होता है, अंडर रूट, माइनस के कॉसेक एक्स स्क्वायर गुणे में टू एक्स, और ये लग गया अंडर रूट में आंसर। ठीक है जी, कोई डाउट हो, कोई भी दिक्कत हो, एक बार दोबारा देखिए, सब कुछ वैसे ऑलरेडी पढ़ा रखा है, लिंक्स मिलेगा डिस्क्रिप्शन में। इस ये क्वेश्चन एक नंबर में कई बार पूछा गया है बोर्ड एग्जाम में, माना।
ये y के बराबर है। क्या है y? Cos under root x। ठीक, तो नियम आपको पता है, पहले cos का अवकलज होता है फिर इसका अवकलज होगा। तो यहाँ लिखेंगे x के सापेक्ष अवकलज करने पर, x के सापेक्ष अवकलज करने पर, तो ये हो जाएगा dy बट्टे dx, यहाँ आ जाएगा d बट्टे dx cos under root x। ठीक है, cos x का अवकलज क्या होता है? माइनस के sin x। ओके, तो माइनस पहले इसका अवकलज होगा, माइनस साइन x की जगह पे क्या अंडर रूट x, इसका अवकलज हो गया। अब इसका अवकलज होगा d बट्टे dx, under root का मतलब क्या होता है? घात में आधा। ठीक, ये ऑलरेडी हो चुका है, माइनस के साइन अंडर रूट एक्स, कौन सा सूत्र लगेगा? x की पावर n वाला, क्या होता है? N x n minus one, n x n minus one. तो ये हो गया साइन अंडर रूट एक्स बट्टे में दो, यहाँ बचेगा x की घात माइनस के आधा, माइनस आधा मतलब नीचे आके क्या हो जाएगा? प्लस के आधा, प्लस के आधे का मतलब क्या होता है? अंडर रूट, आधे का मतलब क्या होता है? अंडर रूट। ठीक है जी, ये हमें हमारा उत्तर बड़े आसानी के साथ मिल जाएगा। अब आते हैं हमारे आखिरी के दो क्वेश्चंस में, जो कि वेरी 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 इंपॉर्टेंट है। ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट है ये दोनों क्वेश्चन। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन्थ पे आ जाओ। क्या बोल रहे हैं? सिद्ध कीजिए कि ये जो फंक्शन आपको दिख रहा है x बराबर r पर, x हमारा r से आ रहा है और x बराबर वन पर अवकलित नहीं है। x बराबर वन पर ये क्या है? अवकलित नहीं है, यानी कि जो लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव है और राइट हैंड डेरिवेटिव वो हमें निकालना होगा और वो दोनों बराबर नहीं आएंगे। ठीक है, चलिए तो डिटेल में करेंगे तो लिखेंगे, जैसे एग्जाम में लिखना है ना बिल्कुल वैसे लिखेंगे। दिया है फंक्शन x हमें दे रखा है दोस्त, कितना? मॉडुलस के अंदर x माइनस वन, x बराबर वन पर हमें चेक करना है, x बराबर वन पर। तो सबसे पहले हम निकाल दें L H D, left hand limit, limit h tends to zero, one पे चेक करना है, function one minus h, function one बट्टे में माइनस के एच, ये हमारा सूत्र है एल एच डी का।
ठीक, सूत्र में रखो मान, लिमिट टेंड्स टू जीरो, ये फंक्शन है हमारा, जहाँ जहाँ x दिख रहा है वहाँ वहाँ माइनस के, अब वन माइनस एच रख दो यहाँ पर, x के जगह पर वन माइनस एच, फिर क्या करना है, x के जगह पर एक रखना है, बट्टे में है माइनस के एच, प्लस का वन माइनस का वन घटा माइनस के एच आएगा, माइनस के एच, और यहाँ आ जाएगा ज़ीरो। देखो माइनस के एच बाहर आके क्या हो जाएगा प्लस, ये आ जाएगा एच बट्टे माइनस के एच, कट के आ जाएगा वन, तो एच बचा ही नहीं, एच के जगह लिमिट कहाँ रखोगे, एच के जगह पे ज़ीरो, एच तो यहाँ पर बचा ही नहीं, तो ये आ गया माइनस के वन, इसका मान क्या आ गया एल एच डी का माइनस के वन आ गया। अब हम निकालेंगे R H D, right hand derivative, limit h tends to zero, function one plus h, function one बट्टे में एच, वन पे चेक कर रहे हैं हम, ठीक। तो जहाँ जहाँ x दिख रहा है वहाँ वहाँ क्या रख दो, वन प्लस एच रखो। फिर क्या रखो, x के जगह पे वन रखो, यहाँ x था, x के जगह पे वन रख दिया हमने, बट्टे में प्लस का एच, ये ये कटा, limit h tends to zero, यहाँ से आ जाएगा एच, यहाँ से आ जाएगा ज़ीरो, एक कम एच, तो यहाँ बचेगा सिर्फ एक, क्योंकि एच बचा ही नहीं, कहाँ रखोगे एच का लिमिट ज़ीरो, तो यहाँ पॉजिटिव के वन आ गया, ठीक। अगर आप ध्यान से देखेंगे लेफ्ट हैंड लिमिट मेरा, लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव मेरा माइनस के वन आया और राइट हैंड डेरिवेटिव मेरा प्लस के वन आया है, तो यहाँ लिखेंगे समीकरण एक तथा दो से कि भैया एल एच डी बराबर नहीं है आर एच डी के, अतः x बराबर वन पर अवकलनीय नहीं है, अवकलनीय नहीं है। कहीं पे भी डाउट हो एक बार दोबारा देख लो। अब आते हैं हमारे आखिरी प्रश्न में, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। कह रहे सिद्ध कीजिए कि महत्तम पूर्णांक फलन, जब भी ये चिन्ह दिखता है ना महत्तम पूर्णांक फलन कहते हैं उसको, अगर x का मान तीन से छोटा है और ज़ीरो से बड़ा है, x बराबर वन और x बराबर टू पर अवकलनीय नहीं है, ठीक है, वन पे भी नहीं है और टू पे भी नहीं है, ये हमें बताना है। तो देखिए हम वन पे चेक करते हैं, देखो यहाँ लिख देंगे x बराबर, बड़े बड़े यूट्यूबर्स मैंने देखे हैं इस चीज़ को गलत तरीके से समझाते हैं, बताते हैं, ठीक है। एक चैनल मैंने देखा था, मुझे नाम याद नहीं आ रहा है, उसके लाखों में सब्सक्राइबर है, सात आठ लाख सब्सक्राइबर्स हैं, और सीबीएसई बोर्ड को पढ़ाते हैं, और उन्होंने इस क्वेश्चन को स्किप कर दिया भाई, वीडियो में पढ़ाया नहीं। तो मैं आपको बोलूँगा, अगर कोई टीचर बोल रहा है कि ये क्वेश्चन देखो ये इंपॉर्टेंट है, बोला नहीं आएगा छोड़ दो छोड़ दो, तो भाई उसको खुद नहीं आता है, उनसे तो बच के रहना है। ऐसे टीचर बहुत खतरनाक होते हैं क्योंकि उनके पास नॉलेज नहीं है आपको देने के लिए, ठीक है। और आजकल तो मैं देख रहा हूँ कुछ कुछ टीचर है जो कि उनके मिलियन में हो गए सब्सक्राइबर, वो टीचर नहीं, वो तो यूट्यूबर्स हैं, व्यूज़ के चक्कर में आके वीडियो बना रहे हैं क्योंकि उनका वीडियो चल रहा है, बाकी उसके हिसाब से ये भी चला दे रहे हैं। बच्चे तो नादान होते हैं, बच्चों को क्या पता कि उनका बैकग्राउंड क्या है, ठीक है। तो ऐसे लोगों से बच के रहना है। यूट्यूब में बहुत अच्छे अच्छे टीचर हैं जिनकी मैं रिस्पेक्ट करता हूँ, जिनसे लोग पढ़ते भी हैं। कि পড়াচ্ছি শোনা, আমি এদিকে আসো, পরে আসেন তুমি। सो धृति आ गई थी डिस्टर्ब करने। देखो x बराबर वन है ना, तो यहाँ वन लिख लो, x बराबर वन, ठीक है। तो यहाँ इसके नेबरहुड वाला पॉइंट क्या होगा, वन प्लस एच, और इसके बाईं तरफ वाला ये वाला पॉइंट क्या होगा, वन माइनस एच। यहाँ एक है तो एक से बढ़ा के लिखो, यहाँ लिखो दो, और इधर आ जाएगा एक से कम लिखोगे तो यहाँ आ जाएगा ज़ीरो। ये सिंपल सा है, इधर एक बढ़ा लेना है, इधर एक घटा लेना है, जो भी पॉइंट पर चेक करोगे ग्राफ बन गया। अब आप निकालोगे एल एच डी, सूत्र क्या होता है, limit h tends to zero, किस पे चेक कर रहे हैं, वन पर, function one minus h minus function one बट्टे माइनस के एच। अब ये जो फंक्शन है सिर्फ ये दे रखा है, मान रखो limit h tends to zero, x के जगह पे क्या रखना है, वन माइनस एच, और यहाँ क्या है, एफ वन है, एक्स की जगह पे क्या है, वन है, बट्टे में माइनस के। और वन माइनस एच कहाँ है, देखो ये है वन माइनस एच, हमेशा लेफ्ट वाला लिया जाता है क्योंकि ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन है, महत्तम पूर्णांक फलन का चिन्ह है, उसे हटा के सिंपल करके लिखना होता है। तो limit h tends to zero, ये हो जाएगा कितना, ज़ीरो। देखो एफ वन है, ठीक, एफ क्यों लिख दिया मैंने, सिर्फ वन आएगा, एक्स के जगह पे वन रखना है। देखो एक का एक ही रहता है, दो का दो ही रहता है। अगर दो दशमलव एक लिखा होता तो दो दशमलव एक का हम यहाँ दो लिखते, ठीक है, और ये चिन्ह ये वाला लगेगा, बड़ा वाला, तो एक का एक ही रहता है, माइनस एच।
ठीक है। तो देखो h के जगह पर जीरो रखोगे, माइनस से माइनस कटेगा, और किसी के बट्टे में जीरो क्या होता है, अपरिभाषित। लिमिट क्या कैसी होनी चाहिए, हमेशा परिभाषित होनी चाहिए। ये तो अपरिभाषित आ रहा है, किसी के बट्टे में zero, h tends to zero रख दिया ना हमने यहाँ पर जीरो, h के जगह पर जीरो रख दिया, तो ये क्या हो गया, अपरिभाषित। अगर लिमिट अपरिभाषित होती है तो बात नहीं बनती, तो वो अवकलनीय नहीं होता है। ये हमने स्टार्टिंग में पढ़ा था। एल एच डी हो गया। अब आ जाओ आर एच डी पे। R H D limit h tends to zero function one plus h minus function one बट्टे में एच। यहाँ देखो, यहाँ क्या आ जाएगा, limit h tends to zero, x के जगह पे क्या रखना, वन प्लस एच, यहाँ पर वन प्लस एच, और फिर x के जगह पे क्या रखना, वन बट्टे में एच। वन प्लस एच के लेफ्ट में क्या है, एक। वन प्लस एच के लेफ्ट में क्या है, एक, और वन का तो वन ही होता है, बट्टे में एच है, तो ये क्या आ गया, जीरो आ गया। वो एक में से घटाओगे जीरो, जीरो के बट्टे कुछ भी हो क्या होता है, जीरो। अब आप खुद देखो, एक अपरिभाषित एक जीरो है, तो क्या लिखोगे, चूंकि समीकरण एक तथा दो से क्या होगा कि एल एच डी बराबर नहीं है आर एच डी के, तो यह अवकलनीय नहीं है, यह अवकलनीय नहीं है। कोई डाउट, कोई दिक्कत नहीं होगी। अब हम टू के लिए चेक करेंगे, जैसे वन के लिए चेक किया ना दोस्त, सेम चीज टू के लिए कर देंगे, ठीक है, सेम चीज टू के लिए करते हैं। अब आप देखो कैसे होगा, टू के लिए कैसे करेंगे, मिटा ही लेते हैं ना, पूरा मिटा लेते हैं, टू के लिए करके दिखाएंगे अभी आपको। बाकी बच्चों मैंने सब कुछ पढ़ा रखा है, लिंक्स मिलेगी आपको डिस्क्रिप्शन पे, एक बार डिस्क्रिप्शन जरूर चेक कर लेना। Chapter wise important question, model paper, sample paper, है ना, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सारा करा रखा है। तो अब हम चेक करेंगे टू के लिए, x बराबर टू पर, तो यहाँ हम लिखेंगे टू, तो टू के इधर हो जाएगा दाईं तरफ टू प्लस एच, ये होगा टू माइनस एच, एक बढ़ा के लिखते हैं, ये तीन हो जाएगा, और एक घटा के इस तरफ लिखते हैं माइनस दो में से कम करेंगे एक हो जाएगा। चलिए अब निकालते हैं L H D, limit h tends to zero function two minus h function two बट्टे में माइनस के एच, सूत्र है ये, टू पे चेक कर रहे हैं हम।
क्या हो जाएगा? टू माइनस एच, एक्स की जगह पर रखेंगे फंक्शन में, फिर क्या रखना है दोस्त? टू रखना है, टू रख दिया, बट्टे में क्या है? माइनस के एच। ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन है, हटाना है चिन्ह, सिंपल करना है, तो टू एच माइनस के लेफ्ट में क्या है? एक है, रख दो एक, और दो का तो दो ही होगा क्योंकि पूर्णांक है, पूर्ण रूप से पूर्णांक है। अगर पूर्णांक है तो पूर्णांक का पूर्णांक ही होता है, तो ये टू आ जाएगा, बट्टे में है माइनस के एच, एक में से दो घटाएंगे माइनस के एक आएगा, माइनस से माइनस कटेगा, ठीक है। और एच की जगह पर जीरो रखोगे, एक बट्टा जीरो क्या होता है? अपरिभाषित। किसी के बट्टे में जीरो वो क्या होता है? अपरिभाषित। ये एल एच डी निकाला, अब निकालो R H D, right hand derivative, limit h tends to zero function two plus h function two बट्टे में है पॉजिटिव का एच, ठीक है। तो यहाँ से क्या हो जाएगा? Limit tends to zero, x के जगह पे क्या रखना है? टू प्लस एच, फिर क्या रखना है एक्स की जगह पर? टू रखना है इस फंक्शन में, बट्टे में प्लस का एच। ये महत्तम पूर्णांक का चिन्ह है, इसे हटाएंगे, टू प्लस एच के लेफ्ट में कितना है? टू है, तो यहाँ आ जाएगा, यहाँ आ जाएगा टू, और यहाँ क्या है? टू का तो टू ही रहेगा, और दो में से दो घटाएंगे जीरो, जीरो के बट्टे कुछ भी हो जीरो होता है। तो ये अपरिभाषित है और ये जीरो है, बराबर है नहीं है, तो यहाँ लिखोगे फिर से यही चीज़, समीकरण एक तथा दो से L H D R H D के बराबर नहीं है, अतः यह अवकलनीय नहीं है एक्स बराबर दो पर, ठीक है। और इस तरीके से पूरी प्रश्नावली आपकी मैंने आराम से सॉल्व करा दी है। बाकी के प्रश्नावली मैंने ऑलरेडी पढ़ा रखे हैं, लिंक्स मिलेगी डिस्क्रिप्शन में, डिस्क्रिप्शन जरूर चेक करें और इस वीडियो को हर जगह शेयर करें। किसी भी पॉइंट पे अगर डाउट हो ना, एक बार वीडियो को दोबारा देखें और आराम से समझते हुए देखें। मेन चीज़ वही है कि सूत्र पता हो, तरीका पता हो। जितना प्रैक्टिस करोगे, जितना रिवाइज करोगे और खुद से जब बनाओगे तभी आएगा।